Hello everybody, welcome to Magnet Brains, मैं हूँ Anisha, आपकी अपनी English Educator कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well, मैं भी बहुत बढ़िया हूँ और बहुत मज़िम में हूँ और इतनी अची बात से चली स्टार्ट करते हैं हमारी 12th क्लास की जो फ्लमिंगो बुक है उसका chapter number 3, which is Deep Water by William Douglas So, बच्चों, इस chapter को पढ़ने से पहले, इस chapter का overview देने से पहले हम सबसे पहले इस chapter के author के बार में पढ़ते हैं ताकि हम connect कर पाएं कि author ने क्यों ये chapter हमको बताया है और narrate किया है About the author, Douglas was a leading advocate of individual rights So, Douglas, याने जो William Douglas हमारे author है वो कौन थे? एक advocate याने की एक lawyer थी He was a judge at the Supreme Court of USA और फिर वो USA, United States of America के court के Supreme Court के judge भी रह चुके है Retired in 1975 और वो 1975 में retire भी हुए थी With a term lasting 36 years and remains the longest serving justice in the history of the court तो इन्होंने as a judge कितने साल अपनी service प्रवाइड करिये 36 years इन्होंने as a judge अपनी service प्रवाइड करिये Which was the longest serving justice याने की ये वो ऐसे इंसान थे जिन्होंने सबसे लंबे समय तक काम किया है और इसके बाद किसी ने 36 years की service अपनी कभी भी नहीं दी The following excerpt is taken from Off Men and Mountains by William O. Douglas तो ये जो chapter हम पढ़ रहे हैं ये एक बड़ी सी lengthy सी book जो है जिसका नाम है Off Men and Mountains का छोटा सा excerpt है excerpt है यानि छोटा सा एक part है तो जो बड़ी सी book है Off Men and Mountains उसका एक छोटा सा part हमने निकाल के as a chapter हम आज आपका chapter number 3 पढ़ेंगे ओके introduction अब chapter का introduction देने से पहले मैं आपको एक छोटा सा overview देती हूँ कि chapter में क्या होता है ये जो chapter है ये William Douglas के ही उपर है उन्होंने अपनी खुद की personal life का जो experience है वो हमें इस chapter में narrate किया यानि की सुनाया है William O. Douglas जो थे उनको पानी से बहुत डर लगता था इतना डर लगता था इतना डर लगता था कि उनके जैसी पूरी body freeze हो जाती थी पानी के नाम से ये जो इनका डर था ये दो reasons की वज़े से हुआ था एक पर जब William O. Douglas छोटे से 3-4 years के थे तो वो California के एक बीच पर अपने फादर के साथ गए थे एंड एक बहुत बड़ी सी wave आई जिसमें वो पूरे अंदर धस गए wave के अंदर वो लहर ने उनको पूरा cover कर लिया था और वो literally out of breath हो गए थे यानि की सांस नहीं ले पा रहे थे तो वो बहुत डर गए फिर उसके बाद कई सालों तक उनका ये जो डर था उनके मन में बैठा रहा फिर जब वो 10-11 years के हुए तो वो YMCA यानि की याकेमा नाम का ये जो शहर है वाशिंग्टन USA में वहाँ पर एक पूल होता था एक swimming pool होता था तो ये इन्होंने बच्चों को परिशान करता था और उन्होंने William को swimming pool में धक्का दे दिया वो deep 9 feet deep swimming pool में जाकर अंदर डूब गए और उन्होंने कई कोशिश करी अपनी जान बचाने की 3-4 बार वो उपर surface पर भी आपा है लेकिन किसी तरह किसे वापस वो नीचे चले आते थे उनका ये जो डर था वो वापस लॉट आया swimming pool में गिरने की वज़े से और उनके हालत बहुत जादा खराब हो गई थी वो literally उनके lungs जैसे फट रहे थे, burst हो रहे थे, दर्थ के मारे क्योंकि उनकी सांस जा रहे थी, उनका mind blackout हो गया था अंदर मतलब उन्होंने एक तरीके सो death को experience कर लिया था बिल्कुल death उनकी आई गई थी, इतनी उनकी हालत खराब हो गई फिर suddenly किसी ने उनकी जल्दी से जान बचाए, उनको बाहर निकाला और उसके भाद से लेके उनके मन में ये डर जो था बहुत बुरी तरीके से बैट गया था विल्यम ने अपनी लाइस में जितने भी water sports थे, fishing थी या कहीं पर waterfall जाना है, जितनी भी water related activities थी, उनका करने का तो बहुत मन होता था लेकिन जब भी वो try करते थे, ये जो उनका डर था, जो water से मरने का जो उन्होंने experience कर लिया था इस डर की वज़े से वो अपनी कोई भी water sports को enjoy नहीं कर पाते थे फिर finally, विल्यम ने एक दिन decide किया कि वो एक swimming instructor रखेंगे याने अपने लिएक swimming का teacher रखेंगे जिसकी वज़े से वो अपने इस डर को overcome कर पाएंगे उन्होंने कई महीनों तक काफी months तक swimming सीखी और finally उन्होंने swimming सीख ली perfect हो गए, instructor की according तो विल्यम ने swimming सीख ली थी लेकिन विल्यम को खुद को ये लगता था कि शायग अभी मैं complete swimming नहीं सीखा हूँ क्योंकि अब भी कहीं न कहीं कुछ डर जो था पानी का अभी भी उनके मन में उनके अंदर था तो उन्होंने decide कि वो अकेले जाएंगे, एक lake में और खुद वहाँ पे पूरा चक्कर लगा के आएंगे उन्हें पूरी एक length, length का मतलब भी होता है, for example, यह पूरा आपका lake है यहां से उन्होंने start किया swimming करना, किसने? विल्यम ने तो यह पूरा यहां से swim करते हुए, गूमते हुए, वापस वो अपनी जगा पे आएंगे तो इसको बोला जाते है length, पूरी एक length, यानि जहां से start किया, पूरा वाँ से goal गूम के उसी जगा वापस आए, एक पूरा चकर लगा किया जैसे तो उन्होंने जबी अकेले किया, तो finally उनका डर खतम हुआ, और end में उन्हें एक perfect swimmer का उन्होंने अपने आपको खुद को ही एक tag दे दिया कि ठीक है, अब मैं perfect swimmer हूँ, क्योंकि अब finally मेरा डर खतम हो गया है जब तक उनका डर खतम नहीं होता, तब तक वे completely swimmer नहीं बने थे, खुद के लिए also end में William Douglas कहते हैं कि जो death होती है, जो मौत होती है, वो peaceful होती है, याने शांती की होती है क्यों? क्योंकि जब आपकी death हो जाती है, तो आपका mind peace में चल जाता है, आपको सोचते नहीं हो, आपको किसी चीज़ का कोई डर नहीं लगता तो William O. Douglas के according और former president of USA के according, यह है कि जो death होती है, वो peaceful होती है लेकिन death आने का जो डर है, जो fear है, कि हमारी death हो जाएगी, हम मर जाएगी, यह जो death का डर है, यह terrorizing है याने कि यह आपको डराता है, और आपके पीछे आपको haunt करता है, और आपका पीछा नहीं छोड़ता तो William O. Douglas का यह मानना था कि death is peaceful, याने जब death आजाती है, आप कुछ नहीं सोचते है, आप peace में चले जाते हो लेकिन death आने का जो डर, जब तक death नहीं आती हो, आपको डर रहता है कि हमारी death नहीं हो जाए, मारी death नहीं हो जाए तो यह जो death आने का डर है, यह डर आपको डर आता है, तो यह terrorizing होता है, हमें इस डर से जीतना है क्योंकि अगर हम इस डर से जीत गए तो हमारी पूरी लाइफ पीसफुल निकलेगी So this was all about the overview of the chapter, now let's begin the introduction In this story, Douglas talks about his fear of water, his story में Douglas किस के बार में बात करते हैं? पानी से उनके डर के बारे में And how he finally overcomes it with strong willpower, courage, hard work and firm determination और कैसे उन्होंने अपनी strong willpower से, courage याने हिम्मत से, hard work याने महनत से और firm determination याने द्रिनता से उन्होंने swimming सीख ली और अपना डर ये खतम किया Once he took courage, the fear vanished, जैसे उन्होंने हिम्मत करी कि नहीं मैं डरूँगा, नहीं हिम्मत करूँगा, पूरी length जो है swim करके आऊंगा मैं तो इस वज़े से उनका जो डर था वो फिर finally गायब हो गया था क्योंकि उन्होंने हिम्मत दिखाई थी That shows most of our fears are baseless इससे हमें ये पता चलता है कि हमारे कितने सारे डर तो baseless होते हैं याने कि इनका कोई मतला भी नहीं होता क्योंकि हम फालतू में डर रहे होते हैं और जब पता चलते हैं अरे ये इतना easy था मतलब हम तो फालतू में डर रहे थे तो इससे में पता सेलते है कि इतने सारे चीजों की वज़े से हम जो डरते हैं वो baseless है Fear creates dangers where there is none Fear की वज़े से, डर की वज़े से हमें danger भी दिखता है कि हमारे लिए कुछ danger है जबकि होता कुछ नहीं, there is none हैने होता कुछ नहीं हम फाल्तू में डर रहोते हैं हमें सरफ courage, हिम्मत दिखाने की जरूरत है The writer's experiences further confirm the proverbial truth Where there is a will, there is a way तो writer जो है, जो William O. Douglas है, उन्होंने क्या experience किया? एक idiom, एक phrase जो है, proverb है, उसको experience किया Where there is a will, there is a way जहां पे will है, यानि जहां पे करने की इच्छा है जहां पे courage है, जहां पे हिम्मत है वहां पे difficult situation में आपके लिए रास्ता खुद बखुद खुद खुद खुलता जाएगा तो यह जो चीज थी, पूरी किसने experience करी थी हमारे writer ने Now let's begin with the explanation of the chapter So let's begin with our chapter It had happened when I was 10 or 11 years old तो यह तब हुआ था जब मैं 10 या शायद 11 साल का था और यह I कॉन है, I है William याने हमारे writer तो वह अपनी story खुद नरेट कर रहे हैं और वो बताने की यह तब की बात है जब शायद में 10 या 11 साल का था I had decided to learn to swim और यह वो time था जब मैंने decide किया था कि मैं swimming सीखूंगा There was a pool at YMCA in Yakima that offered exactly the opportunity YMCA क्या होता है? YMCA का full form है Young Men's Christian Association यह एक association, एक community है जिनके अलग अलग शेहरों में centers होते हैं जहां पे लोग swimming pools में लोगों को swimming सिखाते हैं और इनके कुछ centers इंडिया में भी हैं तो उसी तरीका का यह YMCA याने Young Men's Christian Association जो की Yakima नाम के शेहर में थी यह center Yakima क्या है? एक place है Washington, USA याने United States of America में और वही पर जाके, YMCA के pool में ही जाके उन्होंने William ने decide किया कि यहां पे मैं swimming सीखूँगा The Yakima river was treacherous अब Yakima शेहर में ही एक Yakima नाम की river बहती थी तो जो Yakima river थी वो treacherous थी याने कि बहुत dangerous थी वो river क्या थी? बहुत dangerous थी, खतरनाक होती थी Mother continually warned against it and kept fresh in my mind the details of each drowning in the river But the YMCA pool was safe तो जो William की mother है वो continuously William की दिमाग में fresh रखती थी याने continuously उनको याद दिलाती रहती थी कि Yakima river से दूर रहना वो थोड़ी सी dangerous है वहाँ पे कई सारे लोगों की death हो चुके कई सारे लोग वहाँ पे drown हो चुके याने की डूप के मर चुके तो आप महाँ से दूर रहना बट इसी लिए वो याकिमा river में swimming सीखने नहीं गए तो उनने क्या बोला YMCA pool was safe यह जो यांग men's christian association का जो पूल था swimming pool था वो safe था तो उनने डिसाइट के चलो में river में नहीं YMCA के pool में swimming सीखूंगा it was only two or three feet deep at the shallow end and while it was nine feet deep at the other the drop was gradual drop क्यों होता है slope from the shallow area to the deep area अब वो कह रहे हैं कि जो YMCA का pool था जो swimming pool था महन लीजे यह swimming pool है वो कह रहे हैं कि यहां शुरू में जो swimming pool था वो कुछ इस तरीके का था swimming pool की शुरू का जो area था swimming pool का वो स्रिफ three to four feet deep था लेकिन जैसे swimming pool आगे बड़ा आगे जाता जा रहा था swimming pool तो वो deep होता जा रहा था और कितना deep हो गया था nine feet deep था तो swimming pool जो होता है वो इस तरीके का होता है जिसमें से एक side जो था वो सिर्फ three to four deep था जहां पर लोग swimming सीखें जहां पर बच्चे swimming कर सकते हैं लेकिन दीरे दीरे जैसे आप swimming pool के उस end की तरफ जाओगे तो एक gradual याने कि इस तरीके का इस तरीके का वो slope यह जो slope है जो shallow end से deep end shallow याने जो three to four feet deep था वहां से जो nine feet याने बहुत deep तक जाता जारा है तो वो जो slope था वो gradual था याने कि ऐसे simple जा रहा था कहां पर YMCA के pool में I got a pair of water wings and went to the pool तो William ने water wings जो आप यह picture में देख सकते हैं जो यह बच्चे इस तरीके के पहनते हैं दोनों hands में swimming सीखते वक्त अ पैर उस in detailable waterproof bags designed so that one can attach to its arm specially of child learning to swim जब एक छोटा बच्चा swimming सीखते है तो उसको आप यह water wings बना देते हो ताकि वो पानी में डूबेना तो इस तरीके से उन्होंने अपने water wings पहने William ने और वो पूल में चली गए I hated to walk naked into it and show my skinny legs but I subdued my pride and did it Skinny का मतलब क्या होता है? Thin, पतले-पतले Subdued याने overcome इस चीज़ को बिना सोचे समझे और pride याने की खुद की self-respect तो William कह रहे है कि मुझे बिना कपड़ों के स्विमिंग कॉस्ट्यूम पहन के पूल में उतरना अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता था क्योंकि मेरे जो पैर हैं मेरे जो legs हैं वह बहुत skinny हैं वह पतले हैं तो मुझे वह दिखाना लोगों को अच्छा नहीं लगता लेकिन फिर भी इस चीज को मैंने subduy किया याने इस चीज को मैंने अपने माइंड से हटाया overcome किया क्योंकि मुझे swimming सीखनी थी तो मैंने ये चीज भी करी इस चीज को अपने माइंड से निकाल के मैं swimming सीखनी गया और अपनी pride याने खुद की self-respect को मैंने साइड में रखा कि चलो ठीक है ऐसी चले जाते हैं पूल में हमें तो स्विमिंग सीखनी है न तो यह सस्य उन्होंने इस चीज को भी नोर किया और उन्होंने बिना कप्डों के पानी में स्विमिंग सीखने चले गए तो यहां पे अब विल्यम बता रहे कि शुरू से ही याने अभी तो वो 10-11 एंस के शुरू से याने बच्पन से ही 2-3 साल की उमर से ही उनका अलगी आवर्जिन याने के एक डिसलाइक थी पानी के उनको पानी से नफरत थी बिल्कुल पसंद नहीं था उनको वाटर This started when I was 3-4 years old and father took me to the beach in California. He and I stood together in the surf. Surf का मतलब क्या होता है? Wave of the sea याने समुदर की लहरें. तो बता रहे हैं कि यह जो आवर्जिन है पानी से, यह जो डिसलाइक है, यह कब से शुरू हा? यह तब से सुशुरू हुआ जब वो 3-4 years के थे and वो अपने father के साथ California के एक beach place तरीके से गए. वो दुनों surf में आने कि उनके पेरों के तरफ बहुत सारी लहरे आरी तो और वो लहरों के ऊपर दुनों खड़े हुए थे. और suddenly क्या हुआ था? एक बड़ी सी लहर आ गई, किस के ऊपर? हमारे writer के ऊपर, William के ऊपर. I hung on him, yet the waves knocked me down and I swept over me. Knocked me down का मतलब threw him down. तो suddenly एक बड़ी सी वेव आई, जिसकी वज़े से वो पूरी वेव उनको उपर, उनके बॉड़ी के ऊपर से चली गए और उस लहरों ने उनको जमीन पर गिरा दिया. I was buried in water और उनको ऐसा लगा कि मैं शाद पानी में डूब गया हूँ. My breath was gone और इतनी बुरी तरीके से वो डूबे थे कि उनका, उनकी जैसे सांस चली गई, वो सांस नहीं ले पा रहे थे. I was frightened और इस बज़े से वो बहुत डर भी गए थे. Father laughed, but there was a terror in my heart at the overpowering force of the waves. तो जो William के फादर थे, वो हसने लगे थे, क्योंकि उनको लगा, रहे बच्चे के उपर से लहर चली गई, एक वेफ चली गई, तो वो डरने लगा, तो उनकी लिए एक छोट ऐसा मजाग था. लेकिन William के लिए मजाग नहीं था, तब से लेके उनके दिल में, उनके दिमाग में पानी से डर बैड़ी गया था. My introduction to the YMCA swimming pool, revived unpleasant memories and stirred childhood fears. Revived याने की, brought back to mind. तो जैसे ही जब 10-11 years के हुए, William तो उन्होंने डिसाइड किया था कि मैं YMCA के पूल में swimming सीखूंगा. और जब वो swimming सीखने गये तो उनका ये पुरान अबच्पन का डर, जब वो father के साथ California बीच पे गये था और waves ने उनको गिरा दिया था, डुबा दिया था अपने अंदर, तो ये जो बच्पन का डर था, वो फिर से आ गया जब वो swimming सीखना, उन्होंने डिसाइड करी 10-11 years क एज में, but in a little while I gathered confidence, लेकिन फिर धीरे धीरे जब उन्होंने swimming सीखी, धीरे धीरे वो रोज पानी में जाने लगे तो उनको कुछ confidence आ गया, और कहीं कहीं शाद थोड़ा थोड़ा दर अब उनकी माइंड से जा रहा था, I paddled with my new water wings, watching the other boys and trying to learn by aping them, aping them का मतलब क्या होता है, copying them, याने उनको कौपी करके, उनकी नकल उतारना, तो William कहते हैं कि मैंने कई दिनों तक अपने water wings पहने, और मैं पानी में क्या करते रहा, swimming करने की कोशिश करते रहा, और जो दूसरे boys वहाँ swimming करते हैं, उनको कौपी करकर के swimming learn करने की मैंने कोशिश की, तो William कहते हैं कि मैंने यह सिर्फ दो-तीन बारी किया, अलग-अलग दिनों पर, swimming pool में आने की, swimming में, पानी में जाना, लोगों को देखना, दूसरे boys को कौपी करके, swimming learn करने की कोशिश करना, यह मैंने सिर्फ दो-तीन बारी किया, अलग-अलग दिन पर जाके और अब मुझे थोड़ा सा comfortable लगने लगा, याने की, to feel comfortable, थोड़ा easy लगने लगा, डर से मैं थोड़ा-थोड़ा अपने बाहर निकलने लगा था, लेकिन जब ऐसा हो रहा था, मेरा डर खातम हो रहा था, उसी वक्त, एक misadventure हुआ, याने की, एक बहुत बुरी चीज का सामना करना किसे? विल्यम को. I went to the pool when no one else was there, the place was quiet, the water was still, and the tiled bottom was as white and clean as the bathtub. तो विल्यम ने कहा कि एक दिन में swimming pool में तब गया, जब वहाँ pool में कोई भी नहीं था. बिल्कुल शान्ती थी महाँ पर, बिल्कुल quiet था, पानी भी बिल्कुल still था, याने की एक जगा ठहरा हुआ था, क्योंकि कोई भी swimming pool में नहीं था. और जो पानी के tiles थी अंदर, जो swimming pool में अंदर tiles थी, वो बिल्कुल white color की थी और इतनी clean थी, जैसे की bathtub की tiles होती ही. ये एक bathtub है, इसकी जो अंदर से base है, जो bottom है, वो white color का और clean color का है. तो जैसा इस bathtub का tiles थी, clean थी, white थी, exactly वैसा ही, swimming pool का जो floor था वैसा दिख रहा था विल्यम को. I was timid about going in alone, so I sat on the side of the pool to wait for others. Timid का मतलब क्या होता है? Afraid, डरा हुआ. तो विल्यम ने देखा कि अभी तक तो कोई आया नहीं है swimming pool में, और उसे अकेले जाने में डर लग रहा था. उनोंने सोचा कि चलो मैं काम करता हूँ, मैं है swimming pool के पास में बैठ जाता हूँ, जब सब लोग आ जाएंगे तो मैं भी उनके साथ pool में चले जाओंगा. तो वो कह रहे हैं कि अभी मुझे बैठे हुए माँ पे कुछ ही टाइम हुआ था कि अंदर एक बड़ा सा 18 अर्स का बड़ा बच्चा आया जो की bruiser था, bruiser यानि कि a person who is tough and aggressive and enjoys a fight or an argument तो एक वो बच्चा जो बहुत tough है, जिसके muscles है, जिसके chest पे बहुत सारे hair है और उसको सब को bully करना, सब को परिशान करना बहुत अच्छा लगता है, उसको सब से लड़ाई करना, argument करना, बहस करना बहुत अच्छा लगता है एक तरीके क लड़ाकु बच्चे जो 18 साल का था, वो उसी वक्त अंदर आया, एक ऐसे बच्चे के जिसके बहुत सारे muscles हैं, इस तरीके का वो बच्चा आपको दिख रहा था कि उसके muscles निकले हुआ हैं, उसके legs भी muscular हैं काफी, तो एक 18 years का बच्चा जब बहुत muscular होता है, जिसके बहुत सारे muscles होते हैं, तो बहुत ज़दा अजीब दिखता है, बहुत ज़दा awkward सा दिखता है, उसके बाद उस बच्चे ने क्या किया, he yelled, उसने एकदम shout करते हुए, विलियम से का, high skinny, how you'd like to be ducked, तो उसने बोला high skinny, skinny याने की a thin person, बोला और पतले बच्चे, कैसा लगेगा तुम्हें अगर कोई तुम्हें ducked कर दे, याने की push your plant someone underwater, कि तुम्ह बच्चे ने क्या बोला, विलियम से कहा कि, और पतले लड़के, कैसा लगेगा तुमको जब तुम्हें कोई पानी में duck कर दे, याने, अगर तुम्हें कोई पानी में धक्का दे कर दुबा दे, With that, he picked me up and tossed me into the deep end, tossed का मतलब through, और ये बोल के, उस muscular बच्चे ने, विलियम को उठाया और पानी में धक्का दे दिया, I landed in a sitting position, swallowed water and went at once to the bottom, तो विलियम को जब उन्होंने पानी में बच्चे ने धक्का दिया, तो उन्होंने पानी में कैसे लैंड हुए, बैठी होई position में पानी की फ्लोर तक लैंड हुए, और पूरा पानी swallow करे जा रहे थे, वो सांस नहीं ले पा रहे थे, और एक ही बार में पानी के bottom, याने पानी की जमीन तक बिलकुल पहुच गए, याने deep 9 feet अंदर वो चले गए, I was frightened, but not yet frightened out of my wits, wits का मतलब intelligence, तो विलियम कहते हैं, जब मुझे पानी में फेक दिया, जब मैं पानी के अंदर था, तो मैं बहुत बुरी तरीके से डर गया था, लेकिन इतना भी नहीं डर था कि मेरी सुदबुद, मेरी समझ, मेरी intelligence खतम हो जाए, अभी भी मैं सोच पा रहा था कि मुझे आगे क्या स्ट्रेप लेना है अपनी जान बचाने के लिए, when my feet hit the bottom, I would make a big jump, come to the surface, lie flat on it, and paddle to the edge of the pool, तो विलियम ने एक प्लान किया, on the way down I planned, तो विलियम ने क्य पानी में गिर रहे थे अंदर, तो उन्होंने अपने माइंड में एक प्लान बनाया कि जैसे ही उनके पेर जमीन पर ठकराएंगे पानी के, वो एक बड़ा सा जंप मारेंगे, और जैसे वो जंप मारेंगे, वो क्या आ जाएंगे, वो उपर सर्फिस, याने पानी के उपर आ जाएंगे, और फ्लाट हो जाएंगे, याने कि पानी पर हम जब लेट के बैक स्विम करते हैं, बैक स्ट्रोक स्विम करते हैं, कहते हैं, मैं पानी पर लेट के उपर की तरफ आ जाओंगा, और मैं फ्लाट हो जाओंगा, और फिर मैं अपने पैरों से पैडल करने लगों जिसकी वज़े से मैं edge तक यानि swimming pool के किनारे तक आ जाऊँगा और बाहर निकल के आ जाऊँगा तो मैं इस तरीके से अपनी जान बचा लूँगा तो ऐसा William ने plan किया It seemed a long way लेकिन जब वो नीचे की तरफ गिर रहे थे ये सोच रहे थे तो उन्होंने ये सोचा था कि जब मैं पहुचूँँगा जमीन पर तब जम्प मारूंगा लेकिन वो जमीन तक पहुच ही नहीं रहे थे क्योंकि वो बहुच ही नहीं पा रहे थे तो इसलिए वो कह रहे मैं लंग्स वर रेडी तो बॉस्ट तो वो कहते हैं वो जो नौ फीट का पानी था वो ऐसा लग रहे था वो नाइंटी नबबे फीट का हो गया इतना डीप वाटर था और जब तक वो नाइन फीट पहुचे पहुचे उनका ऐसा लग रहा था उनकी जो लंग्स थे वो इखटा करना और स्प्रिंग का मतलब क्यों होता है पुश अपने आपको उपर की तरफ पुश करना धक्का देना तो विलियम कहते हैं फिर फाइनली जैसे ही मैं जमीन तक याने उस पानी के फ्लोर तक पहुचा मैंने एक्जाक्ली वही किया जो मैंने प्लैन किया था मैंन आपके तरफ मैंने सोचा कि मैं जम्प लगाउंगा आइसे जमीन से जम्प करके उपर पानी के सर्फेस प्लोगा जैसे को जैसे कि आप यह शैंपें की बॉटल देख रहे हैं इसमें जो यह पॉर्शन है जो डखकन है शैंपें की बॉटल का उसको हम कहते हैं कॉक तो वो कह रहा है कि मैंने इसी की तरह सोचा था कि जैसे शैंपें की बॉटल कोरते हैं और जो कॉक जो एकदम से जटके से उपर की तरफ जाती है सोचा था कि मैं भी ऐसा ही कुछ जंप लगाऊंगा कि मैं जंप लगाऊंगा और मैं एकदम से पानी के सर्फिस पे पहुच जाऊंगा इंस्टेड आई केम अप स्लोली लेकिन जब उन्होंने ऐसा ट्राइ किया पानी में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो स्पीड में उपर आने की बजाए बहुत स्लोली स्लोली आ रहे थे तो विलियम कहते हैं कि मैं जो धीरे धीरे उपर की तरफ आ रहा था हूँ मैंने अपनी आखें खोल के देखी तो मुझे कुछ नहीं दिखा अपने चारो तरफ पानी ही पानी दिखा याने अब भी वो स्मिमिंग पूल के अंदर ही थे डूबे हुए थे और पानी कैसा था पानी येलो डिर्टी तेंज आने गंदा पीला पानी जो होता है वैसा उनको हर जगद दिख रहा था क्योंकि पानी बहुत डिर्टी था शायद और उनको घबराहट होने लगी एकदम से विलियम को क्योंकि अब तक वो पानी के बाहर ने आयए और वो सांस नहीं ले पा रहे थे I reached up as if to grab a rope and my hands clutched only of water तो वो इस तरीके से अपने हाँ जट पटा रहे थे जैसे कि कोई शायद उन्हें rope कोई रसी दे दे कुछ पकड़ने की कोशिश कर रहे थे अपनी जान बचाने की कोशिश कर रहे थे लेकिन उनके हाथ में कुछ भी नहीं आया जहां से भी रोब पकड़ने की कोशिश कर रहे थे उनके हाथ में सरिफ पानी ही पानी आ रहा था याने की उनको कोई help नहीं मिल रही थी I was suffocating Suffocating का मतलब क्या होता है unable to breathe due to lack of air अब उनकी हालत और खराब हो रही थी वो suffocate कर रहे थे क्या वो सास नहीं ले पा रहे थे वो अंदर डूब चुके थे I tried to yell but no sound came out of it yell याने की scream, shout तो William ने पानी के अंदर चीखने की, चिलाने की, help मांगने की भी कोशिश करी लेकिन क्योंकि वो पानी के अंदर डूब होए थे Swallowed and Choked Flailed का मतलब क्या होता है Waved His Hands फिर फाइनली धीरे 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 William जो है उपर सरफिस सक थोड़े से आए वो इतने आए कि उनकी आखे और उनका थोड़ा बहुत नोज पानी के बाहर आया Mouth याने जो मू का एरिया है वो अभी भी पानी के अंदर था उन्होंने अपने हाथ इस तरीके से जट पताने की कोशिश करी Help मांगने की कोशिश करी Wave करने की कोशिश करी लेकिन उसका कोई फाइदा नहीं निकला किसी ने शायद उन्हें नहीं देखा वो फिर से पानी के अंदर वापिस ढूबने लगे और फिर पानी ही स्वालो करने लगे पानी उनके अंदर जाने लगा और चोक करने लगे याने कि अगेन उनकी वो एक सिचुएशन आ गई कि वो ब्रीध नहीं कर पारे थे वो शाय देख किया दो सेकेंट ली उपर सरफिस तक इतना आए फिर वापिस दूब गए हाथ हिलाने की भी कोशिश करी लेकिन वापिस अंदर की तरफ दूब गए I tried to bring my legs up but they hung as dead weights paralyzed and rigid rigid का मतलब क्या होता है hard, सक्त तो यहाँ पर विलियम कहने कि उन्होंने और ट्राइ करने की कोशिश की अपनी जान बचाने की बहुत देर से पानी में डूप चुके थे वो try कर रहे थे अपनी जान बचाने के लिए उनके पैर कैसे हो गए बिल्कुल hung as dead weights याने कि बिल्कुल काम करना ही बंद हो गए थे वो बिल्कुल dead हो गए थे उनके पैर याने वो अंदर की तरफ जाते जा रहे थे उनका पूरा body weight पानी में जाते जा रहे था उन्होंने scream याने चीख ने चिलना आने की बिल्कुल बहुत कोशिश की लेकिन कोई उनको सुन नहीं पा रहा था I had started on the long journey back to the bottom of the pool तो एक बार डूबने के बाद वो उपर की तरफ थोड़ा बहुत आये थे जहां पे उनका नोस तक बाहर निकल गया था लेकिन फिर से वो second time पानी में वापिस अंदर डूबना स्टार्ट हो गए I struck at the water as I went down expanding my strength as one in a nightmare fights an irresistible force तो इसका क्या मतलब होता है इसका ये मतलब होता है कि उन्होंने अपनी journey मतलब मैंने आपको क्या बता है कि वापिस से वो पानी में डूपने लगे थे second time फिर उसके बाद उन्होंने क्या बोला I struck at the water as I went down expanding my strength as in a nightmare fights an irresistible force expanding का मतलब क्या होता है expanding का मतलब होता है losing या giving out जब आप अपनी पूरी energy खतम कर रहे हो तो जब वो second time पानी में जा रहे थे तो ऐसे लग रहे है वो पूरी अपनी energy give out करते जा रहे है उनकी body से पूरी energy खतम होती जा रहे है और वो अपने इस डर को अपने इस strength को जो खतम होती जारी किस से compare कर रहे है एक nightmare से तो बता रहे हैं कि जब कोई रात में सोता है तो लोगों को nightmare याने शायद बुरे सपने आते है और आप कितनी भी कोशिश कर लो उस शायद आपको शायद nightmare में किसी भूत से डर लग रहे है तो अगर आप कितनी भी कोशिश कर लो कि आप उनसे जीत जाओ उस डर से बाहर निकल जाओ आप नहीं निकल पाते हो क्यों क्योंकि वो जो डर है जो बुरा सपना है आपको हांट कर रहा है आपको डराय जा रहा है कहीं ने कहीं तो जो अपना डर है जो writer का खुद का डर है वो किस से compare कर रहे हैं किसी एक ऐसे person के डर से जो रात में कोई बुरा सपना दिखके डरता हो तो वो कह रहे हैं कि बस उसी nightmare वाले person की हालत जो है वो सेम हालत मेरी भी है मैं कितनी ही कोशिश कर रहा हूँ कितनी ही मेनत कर रहा हूँ कि मैं पानी से बाहर आ जाओ पर ये पानी ने मुझे चारों तरफ से घेर लिया है इस पानी के डर ने मुझे हर तरफ से जकड लिया है ग्रिप कर लिया है और मैं यहां से बाहर नहीं आ पा रहा हूँ I had lost all my breath My lungs ached and my head throbbed तो उन्होंने बोला कि मैंने अपनी पूरी सासे खतम कर ली याने उनके पूरी breathing चली गई वो पानी के अंदर बिल्कुल almost डूब चुके है और उनके ऐसी हालत हो गई थी कि उनके लंग से वो एक कर रहे थे याने कि उनके लंग में दर्द होने लग गया थे क्योंकि उनके शायद लंग में पानी भर रहा था My head throbbed Throbbed मतब felt pain in a series of regular beats जब आपका सर दर्द से फटता है Vibrate होने लगता है आपका सर वैसा उनका सर फटने लगा था उनके सर में दर्द होने लगा था पानी के अंदर I was getting dizzy अब जो राइटर की हालत है वो dizzy हो रहे थी याने कि वो faint हो रहे थे वो बेहोश हो रहे थे शायद पानी के अंदर But I remember the strategy Strategy क्या होता है Plan जो उनने जब वो अंदर बेहोश पी हो रहे थे फिर भी शायद कहीं उनके subconscious mind में वो plan फिर से आया कि मैं जैसे ही जमीन पर जाऊंगा Hit करूंगा अपने पैर से और जम्प करके उपर की तरफ आऊंगा और शायद बहार आ जाऊंगा और फिर एज पर swim करके चले जाऊंगा तो यह जो strategy थी यह plan उनके दिमाग में बार बार आ रहा था कि मैं spring करूंगा यानि कि मैं जम्प करूंगा bottom of the pool से and cock की तरह इसकी तरह यह जो champagne कर ढखकन होता उसे हम cock कहते हैं इस cock की तरह वापिस उपर की तरफ आऊंगा अपने पैर paddle करूंगा पानी में और फिर कहां पहुच जाऊंगा पूल के किनारे तक और फिर उपर आऊंगा जब मैं उपर आऊंगा तो फ्लाट लेट जाऊंगा और फिर strike out याने extend करूंगा अपने arms extend करके हिलाने की कोशिश करूंगा अपने हाथ पैर और फिर दीरे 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 करके मैं पूल के एच तक पहुच जाऊंगा थ्राश माइ लेग्स याने अपने पैरों को जोर से फोर्स से हिलाना तो यह जो strategy थी जो पहले राइटर ने यूज करी थी उपर आने के लिए वो strategy उनके दिमाग में फिर से आई और उन्होंने सोचा कि मैं एक बार और ट्राइ करता हूं पानी के बहार आने का यह strategy जो बार बार वो यह use कर रहे हैं इससे हमें यह तो पता लगता है कि शायद उनको यह चीज किसी ने सिखाई है या बताई है कि अगर आप कभी पानी में डूब जाओ तो यह strategy यूज करके आप उपर आ सकते हो और swim करके पूल के edge तक पहुँच जाओगे तो यह क्या है यह बताता है कि शायद उनको पहले से किसी ने ऐसा बता रखा है तब ही वो यह strategy बार बार यूज कर रहे हैं तो यह strategy जो second time उन्होंने यूज करी वो भी काम ने आई वो नीचे की तरफ नौ फीट पानी में डूपते गए गए और पहुच गए जब उन्होंने अपनी आखे को ली तो उनको कुछ नहीं दिखा वो dirty yellow water हर जगा दिखा और ऐसा पानी था कि जिसके through जिसके आर पार भी कुछ नहीं दिख रहा है जिसरे वो गंदा yellow color का पानी दिख रहा थो होने पूल में and then sheer stark terror sees me, terror that knows no understanding, terror that knows no control, terror that no one can understand who has not experienced it sheer का मतलब क्या होता है, large amount of something, कोई चीज जो बहुत जादा amount में है stark का मतलब क्या है, severe, बहुत जादा और ceased का मतलब क्या होता है, grip कर लिया, याने पकड़ लेना तो William कहते हैं कि बहुत जादा amount of, severe amount of, डर ने उनको पूरा जकड़ लिया था याने वो पानी में बहुत डर चुके थे, एक डर ने समझे उनको grip कर लिया था, उनको जकड़ लिया था अपने अंदर, वस उस दर में वो जकड़े हुए थे और वो डर कैसा था, वो ऐसा डर था, शायद कोई न समझ पाए वो ऐसा डर था, जिसको कोई control नहीं कर पा रहा था और ना वो उसमें से बहार आ पा रहे थे वो ऐसा डर था, जो किसी को नहीं समझ में आता, until and unless उस इंसान को, जिसने genuinely इस डर को experience किया तो उनका कहने का मतलब था कि बहुत भयानक, बुरी तरीके से वो डर चुके थे क्योंकि उनकी सास जा रहे थी, वो पानी के अंदर faint हो रहे थे आई वो श्रीकिंग अंडर वाटर, श्रीकिंग याने की screaming, वो अंदर चीक रहते पानी में कि कोई आजा उनकी help कर दे I was paralyzed underwater, paralyzed जाने की incapable of movement, उनकी ऐसी हालत हो गई कि वो उनकी पूरी energy चली गई, न वो अपने हाथ हिला पा रहे है, न पैर हिला पा रहे है, बस चीक रहे हैं पानी के अंदर से stiff, rigid, with fear और वो बिल्कुल paralyzed हो गई, याने move नहीं कर पा रहे हैं और डर में बिल्कुल भर गई है Even the screams in my throat were frozen, जो वो चीक रहते, वो भी ऐसा लग रहता दर के मारे से गले में ही वो आवाजें भी जम गई हैं और बाहर नहीं आ पा रही Only my heart and the pounding in my head said that I was still alive Pounding का मतलब क्या होता है? Repeated beating तो author पूरी तरीके से, जो ये writer हैं पूरी तरीके से बेवोश हो चुके थे इनके अंदर कोई energy नहीं मची थी, इनको सरक दो चीजें ये feel दिला रही थी कि ये अभी भी जिन्दा है पहली जो इनका heart beat हो रहा था, जो देल इनका धड़क रहा था, उससे पता चल रहा था, इनको feel हो रहा था कि हां मैं अभी जिन्दा हूँ और जो इनका सर दर्थ से फट रहा था, वाइब्रेट हो रहा था दर्थ के मारे जो pounding हो रही थी उनके सर में सिर्फ ये दो चीजे इनको ये यकीन दिला रही थी कि हां मैं अभी भी जिन्दा हूँ, otherwise तो उनके पूरी बोडी ऐसा लग रहा था, मर चुकी है And then in the midst of the terror came a touch of reason I must remember to jump when I hit the bottom At last I felt the tiles under me My toes reached out as if to grab them I jumped with everything I had But the jump made no difference In the midst of, याने कि in the middle of इस ढूबने में और इस पानी में नीचे नीचे जाने के बीच में Suddenly उनको फिर से वोई idea याद आया कि मैं जब मेरी toes जो है पानी में जब floor पे hit करेंगे तो मैं jump करके उपर की तरफ आँगा तो फिर से उनके finally उनके जो toes थे वो floor पे touch किये no difference उससे भी कोई फरक नहीं पड़ा वो डूपते ही जा रहे थे अंदर The water was still around me. I looked for ropes, ladders, water wings तो अब भी वो पानी में डूबे होए थे और पानी चारो तरफ से ने सरफ पानी दिख रहता वो ढूण रहे थे कि कोई शायद कुछ उने help मिल जाए, कोई रसी मिल जाए या उनकी water wings मिल जाए, या कोई सीडी, कोई ladder ही मिल जाए जिसकी मदद से वो उपर की तरफ आ जाए Nothing but water, लेकिन इन सबको अभी कोई help नहीं मिली उनको और उनके चारो तरफ पानी ही पानी था A mass of yellow water held me A mass of yellow water याने कि बहुत सारे पीले, dirty water ने उनको जैसे जकड लिया था अंदर Stop terror took an even deeper hold on me like a great charge of electricity अब उनका जो डर था वो और बढ़ता जा रहा था क्योंकि अब उनकी सारी कोशिशे ना कामयाब हो रही थी वो बाहर नहीं आ पा रहे थे और क्या होने लगा उनको ऐसा लगने लगा कि जैसे इतना डर लग रहा था कि जैसे कोई ने electricity के शौक दे रहा है I shook and trembled with fright वो literally अंदर डर के मारे कापने लग गए थे पानी में My arms wouldn't move और डर के मारे उनके हाथ पर जम गए थे उनके arms भी नहीं चल रहे थे अब उनके पैर, the legs wouldn't move, पैर भी नहीं चल रहे थे I tried to call for help, to call for my mother, nothing happened वो चीखने चिलाने की कोशिश कर रहे थे उन्होंने अपनी मदर को भी चीखने की बुलाने की कोशिश करी लेकिन इन सब का कोई फाइदा नहीं हुआ कोई उनकी आवाज नहीं सुन पा रहा थे क्योंकि वो 9 फिट डीप पानी में अंदर डूब रहे थे And then, strangely, there was light I was coming out of the awful yellow water At least my eyes were My nose was almost out too अब क्या हुआ, suddenly वो धीरे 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 एक बार second time फिर surface पे आए उनकी आखे बाहर आ गई और वो light देखने लगे Light यानिकी पानी से बाहर आ गई उनकी आखे इतनी इतनी पानी के बाहर थी तो आस पास की जो light थी swimming pool के बाहर वो उनको दिखी, उनका nose भी पूरी तरीके से नहीं almost थोड़ा सा nose भी बाहर आ गया पानी के लेकिन और वो उस गंदे से येलो कलर के पानी से बाहर निकले Then I started down a third time अब भी उन्हें किसी ने नहीं दिखा कोई help के लिए नहीं आया और फिर से वो नीचे की तरफ तीसरी बार डूबने लग गए तो यानिकि वो एक बार उपर आए फिर वापस डूब गए दूसरी बार आये उन्हें की strategy waste हो गई काम नहीं आई फिर से second time डूब गए और जब third time वो उपर आये पानी के surface पे अब भी वो डूबना start हो गए उनकी कोई मदद नहीं हो रही थी I sucked for air and got water क्योंकि वो breathe नहीं कर पा रहे थे तो उन्होंने सास लेने की कोशिश करी लेकिन हवा की जगा क्या गई उनके अंदर पानी ही पानी गया क्योंकि वो पानी के अंदर डूबे हुए थे ये येलोश लाइट वोज गोईग आउट न आल एफोर्ट सीज ये ये येलोश क्या है येलोश लाइट क्या है सनलाइट मैंने जैसे बताया था कि उनकी आखे तीपती बाहर आगई थी वो लाइट देख पा रहे थे लाइट देख पा रहे थे याने कि येलोश सनलाइट थी वो देख पा रहे थे लेकिन वापस जैसे जैसे नीचे पानी की तरफ डूपते जा रहे थे, ये येलो सनलाइट वापस जाती जा रही थी, और जितने भी उनके एफोर्ट, जितनी भी उनकी कोशिश है थी, सब सीज़ हो गई थी, याने की सब एंड हो गई थी, उनको लगा कि मेरी सब कोशिश है अब खतम, मैं जान नहीं हो, बिल्कुल लाइफ लेस है, तो अब फाइनली जब वो तीसरी बार डूप के अंदर जा रहे थे, उनमें ना इतनी ताकत बची थी, ना वो सांस ले पा रहे थे, उनमें ऑक्सिजन की कमी आ गई थी, तो उन्होंने रिलाक्स करना स्टार्ट किया, याने अप के सामने पूरा काला पंच हा गया याने एक ब्लैक आउट हो गया, इट वाइब आउट फेर, इट वाइब आउट टेर, डैव जो नो मोर पैनिक, इट वस क्वाइट और पीसफुल, नाफिंग तो बी अफ्रेड ओफ और अब जो की वो बहुत जादा डर रहे थे, अब व विल्कुल क्वाइट और पीसफुल दिखाई दे रहा थो उने, और नाफिंग तो बी अफ्रेड ओफ और उने कोई चीज ऐसी नहीं लग रहे थी, जिससे उन्हें डर लगे, तो बेसिक के लिए यहाँ पर क्या हो रहा है, जब इंसान को डर लगता है कि हम मर जाएंगे, वो डर इंसान को खाता है, वो डर इंसान के पीछे पड़ा रहे तो उसको डराता है, उसको हॉंट करता है, लेकिन उन्होंने और यही सेम डर जो था, यह विल्यम ने एक्सपीरिंस किया, जब वो तीन बार रहे से उपर नीचे, उपर नीचे डूबे बाहर है, यह तब ड खतम होगे तो बेसिकलिए उनका मतलब यह है कि जो मौत का डर है वो आपको डराता है लेकिन जब मौत जब डेथ आज़ाती तब सब डर खतम हो जाता है आप बिलकुल र्लाक्स हो जाते हो बिलकुल क्वाइट पीसफुल हो जाते हो आपको कोई ऐसे चीज नहीं जोब डरात अब जब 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 करने की कोशिश करने की और अब जब करके मोपर की तरफ आ भी नहीं है पा रहा हूं कि अब मैं बहुत थक गया हूं ऐसा लग रहा है कोई मुझे नीचे की तरफ करके जेंटली लेके आ रहा है तो बोल रहा है मुझे ऐसा लग रहा है कि कोई मुझे नीचे की तरफ लेके आ रहा है और मैं फ्लोट कर रहा हूं यानि जैसे मैं ओड रहा हूं स्पे गहरी नीन में सो जाऊंगा तो उनकी यह feeling आ रही थी William को अंदर I crossed to oblivion oblivion मतलब the state of being unaware of what is happening around you तो basically William की वो situation हो गई थी कि वो oblivion state में आ गए थे याने कि उनको कुछ नहीं समझ में आ रहा था कि मेरे आसपास क्या चल रहा है वो अपनी ही दुनिया में थे यहने उन्होंने सब कोशिशे छोड़ दी थी अब and the curtain of life fell curtain of life fell means life came to end उनको क्या लगा कि आप मेरी जिन्दगी का पर्दा गिर गया जैसे कोई show खतम होता है stage पर तो पर्दा खतम हो जाता है उनको लग रहा है कि मेरी जिन्दगी का जो show है मेरी भी जो life है अब finally उसका पर्दा गिर रहा है आने मेरी जिन्दगी भी अब खतम हो रही है मेरी death हो रही है अब उनको ऐसा feel हो रहा है तो जब यह सब चीज़े अंदर relaxed position में नीचे नीचे जाते जा रहे था William उनको यह याद है उसके बाद जो उनको कुछ याद दी उसके बाद उनको यह याद है कि वो बस पेट के बल पूल के किनारे पूल के साइड में लेटे होए तो और बहुत सारी vomiting उल्टियां कर रहे थे क्योंकि उनके अंदर बहुत सारा dirty गंदा पानी भर गया था और जो chap वो जो boy था जिसने उन्हों पानी में फेका था वो किसी से कह रहा था और यह पर मैंने तो सरफ मजाक में किया मैं तो सरफ fooling कर रहा था मैं तो सरफ मजाक में कर रहा था तो शायद किसी अंकल ने उसकी जान बचाई पूल के बाहर लेकर और वो अंकल उस बच्चे को उस बुली 18 साल के बच्चे को चिला रहे थे कि तुमने क्या किया यह बच्चे अल्मोस्ट ही डाइड यह मन नहीं वाला था बिल्कुल चलो अब कोई दिककर ने अटलीस बज गया इसको swimming pool में जो locker rooms होते हैं जहां पर लोग अपने कपड़े समान वगरे रखते हैं अपने अपने lockers में बोला इसको locker room लेके चलो several hours later I walked home और फिर बहुत गंटे बाद वो अपने घर गया I was weak and trembling इसकी हालत कैसी थी बिल्कुल weak हो गया था and trembling याने की shaking यह डर से काप रहा था I shook and cried when I lay on my bed और वो काप के अपने विस्तर पे लेट और बहुत जोर जोर से रोने लगी I couldn't eat that night और उस दिन उस रात में उन्होंने खाना भी नी खाया डर के मारे For days a haunting fear was in my heart और कई दिनों तक वो यह भूलनी पा रहे थे incident और उनके दिल में यह डर आता रहा था और उनको यह दिल में इनके आके यह डर डरा रहा था The slightest exertion upset me, making me wobbly in the knees and sick to my stomach Wobbly का मतलब क्या होता है weak, कमजोर तो बोल रहे थे William की अगर slightest exertion अगर थोड़ा सा भी जादा William काम करते थे तो वो क्या होता था इनको weak कर देता तो वो weak हो जाते थे knees में आने कि उनके घटने जो थे knees थे ऐसा लग रहा था कि बिलकुल बेजान हो गए और उनका पेट में दर्द होने लगता था उनके पेट में घबराहाट होने लगती थी उनको uneasy feel होता था basically तो इतने जादा physically weak हो गए थे William उस incidents के बाद I never went back to the pool, I feared water, I avoided it whenever I could और इस incidents के बाद William कभी भी swimming pool नहीं गए उनको पानी से बहुत खतरना खौफ हो गया था, डर लग गया था और जब भी possible होता था, वो पानी को avoid करते थे पानी से बिलकुल दूर रहने की कोशिच करते थे तो इससे हमें क्या पता चलता है कि William की life में दो incidents हो गए थे, एक जब वो छोटे बच्चे थे, अपने फादर के साथ बीच गए थे, एक लहर ने आके उनको गिरा दिया था तब डर लगा था, फिर उन्होंने अपने डर को बाहर निकलने के लिए उन्होंने सुचा कि मैं चलो swimming सीखता हूं, तो 11 years की age में उन्होंने swimming सीखे और फिर से 2nd incidents हो गया जिससे कि उनका दर बुरी तरीके से वापस आगया उनके पास A few years later when I came to know the waters of the cascades, I wanted to get into them and whenever I did, whether I was wearing the titan or bumping river or bathing in warm lake of the goat rocks, the terror that had seized me in the pool would come back. Cascades क्या है? Cascades का मतलब है waterfall, पानी का जहरना, इस तरीके से. तो William कहते है कि कई सालों बाद ही, 10-11 साल में जो मेरे साथ ये swimming pool का incidence हुआ था, उसके बद कई सालों बाद एक cascade यान एक अच्छा सा waterfall जो था मेरे घर के पास वहाँ पे था और वह चाहते थे, उनकी बहुत इच्छा थे कि वह waterfall देखने जाए और जब भी वह कोशिश करते, भले ही वह Titan River में, Bumping River में नहाने जाते या Warm Lake में जाते जो कि Goat Rocks में थी, इन सब जगाओं पे जाने का जब भी वह सोचते कि मैं waterfall की जगाओं पे जाओं, गूमू, इन rivers पे enjoy करूं जाओं, यह जो डर था, वो swimming pool वाला, वो हमेशे उनको cease कर लेता था, यानि की जाकर लेता था और फिर वो pool तक जाते ही नहीं थे और घर वापस आ जाते थे, तो जब भी वो अलग-अलग, rivers अलग-अलग, waterfalls पे जाके घूमना जाते थे, वो डर आता था दिमांग में और फिर वापस अपने घर आ जाते थे, it would take possession of me completely, my legs would become paralyzed, icy horror would grab my heart, तो वो बोल रहे हैं कि जब भी मैं ऐसा देखता था, कुछ भी पानी related चीज, तो क्या होता था, ये डर आ जाता था मेरे दिमांग में और डर, icy horror होता था, यानि कि मुझे freeze कर देता था, मुझे जमा देता था, ऐसा वो डर था, और ऐसा लगता थ कि मेरी पूरी body paralyzed हो गोई, यानि मैं डर के मारे एक move भी ने कर पार हो, ना मैं hill पार हूँ, this handicap stayed with me as a three years rolled by, handicap यानि की a difficult circumstance that makes progress or success difficult, तो ये जो उनके situation थी, डर की, हमेशा डर जाते थे, हमेशा रोने लगते थे, ये जो डर की situation थी, ये तीन साल तक चली उनके साथ, तीन साल त बहुत खराब थी इस पानी के डर की वजे से, इस तरीके से, अब जो विलियम है, वो डरते तो हैं water से, पर इन सारे water sports करने में, fishing करने में, waterfalls देखने में, rivers में जाने में, उनकी इच्छा बहुत ही, उनको पसंद बहुत था, तो वो कह रहे हैं कि जब भी मैं boats में, main lake में जाता था, main lake में fishing करने जाता था, salmon नाम की fish को, salmon is the name of a fish, तो जब भी मैं चोटी-चोटी boat में fishing करने जाता था, main lake में, salmon नाम की fish में, या bass नाम की fish, जो है, इसकी fishing करने जाता था, new hamsthire में, या trout नाम की जो fish है, इसकी fishing करने dudes में जाता था, और meteors में जाता था, जो कि Oregon नाम की जगा में थी, या salmon नाम की fish की fishing करने कोलंबिया में जाता था, या bumping lake, ये एक lake का नाम है, जो कि cascades, जरने, waterfall के पास में थी, इन सब जगाओं में जहाँ भी मैं fishing करने, waterfalls लिखने जाता था, ये डर मुझे haunt करता था, और मेरा पीछा करता था, पानी में डूपने का, It ruined my fishing trips, deprived me of the joy, of canoeing, boating and swimming, ruined याने के destroyed, बरबाद करना, और deprived याने to take away, आपसे ले जाना, तो विलियम कहते हैं, इस धर की वज़े से मेरी जिन्दगी बरबाद हो गई थी, और मेरे जितने भी fishing trips होते थे, boating trips होते थे, और जितने भी waterfalls में मैं जाने की कोशिश करता था, जह जहां पर भी मुझे swimming करने के इचा होती थी, जहां भी water related कुछ भी होता था, वो मेरी सारे trips बरबाद हो जाती थी और मुझसे मेरी पूरी खुशी चीन लेता था, यह डर, यह डर मुझसे मेरी पूरी खुशी चीन लेता था, क्योंकि डर की वज़े से मैं सब जगाँ पे जाही नहीं पाता था, और डर मुझे firmly grip कर लेता था, याने जकड लेता था, पूरे डर के अंदर में गुश जाता था, और विलियम केते हैं, मैंने इस दर से बाहर आने के लिए हर वो कोशिश कर ली, लेकिन फिर भी इस दर ने मुझे अपने अंदर बिल्कुल बुरी तरीके से जकड लिया था, फिर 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 फिरलियम है, जो हमारे आथर है, उन्होंने क sure, कि मैं अपने लिए एक इंस्ट्रक्टर रखूंगा याने अपने लिए मैं एक swimming का teacher रखूंगा जो मुझे swimming सिखाएगा, वह क्या कारते थे, वह क्या करते थे, वह swimming pool जाते थे, याने हफते में 5 देज जाते थे और हर दिन एक गंटा वो क्या करते थे तरीके से अपने ट्रेनर के साथ तो क्या किया था इंस्ट्रक्टर ने इक बैल्ट बान दिया था विलियम के वेस्ट पे उनकी कमर में और उसमें क्या अटाच थी एक पुली एक पुली अटाच थे याने की एक छोटा सा बकल जैसा अटाच था जो की इंस्ट्रक्टर के instructor के साथ भी अटाच था तो basically instructor और William दोनों एक rope, एक मोटी सी cable के थूरू, रसी के थूरू एक दूसरे से जुड़े हुए थे, तो ये डर खतम हो जाए William का, इसलिए instructor ने ये इस तरीके से उनको बांद-बांद के, उनको पकड़-पकड़ के swimming सिखाने का तरीका अपनाया He held on the end of the rope and we went back and forth, back and forth across the pool, hour after hour, day after day, week after week on each trip across the pool, a bit of the panic seized me, तो क्या करते थे instructor, इंस्ट्रक्टर धीरे धीरे William के साथ स्विम करते थे, back and forth ये आगे भी जाते तो उसके साथ फिर पीछे आते थे, फिर स्विम करके आगे जाते थे, फिर पीछे आते थे तो जैसे जैसे वो आगे आने लगे पानी में, और आगे की तरफ जाने लगे William, तो डर उनको ये जो पैनिक था, ये जो घबराहटी उनको फिर से आने लगी और उनको जकडने लगी, उनको डर आने लगता था बहुत जादा Each time the instructor relaxed his hold on the rope and I went under, some of the old terror returned on my legs froze तो वो बताते हैं कि हर बार जब थोड़ी सी रसी, थोड़ी सी रोप, instructor loose करता था और मैं पानी में तोड़ा आगे की तरफ जाता था वो ही पुराना वाला डर उनके दिमाग में वापिस आ जाता था और उनके पैर जो थे, legs जो थे, वो freeze हो जाते थे और दर के मारे जम जाते थी It was three months before the tension began to slack, slack का मतलब क्यों ओता है, reduce, कम होना तो उन्होंने बोला कि जब मैंने October में decide किया कि मैं swimming सीखूंगा तो October से लेके पूरे 3 महिने याने November, December, January, January तक 3 महिने उनको लग गए थोड़ा थोड़ा डर कम होने में डर कम होने में उनके 3 महिने लग गए Then he taught me to put my face underwater and exhale and to raise my nose and inhale फिर उन्होंने क्या second technique सिखा इंस्ट्रक्टर ने William को कि कैसे आपको swimming करते वक्त इस वक्त जब आप swimming करते वक्त जाते हो तो कैसे आपको पानी से अपना मुँ बाहर निकल के सास लेनी है याने inhale करना है और जब आप swimming करोगे तो आपका face पानी के अंदर होगा उस वक्त आपको exhale कैसे करना है याने कि सास छोननी कैसी है तो यह inhalation और exhalation की जो trick है while swimming अब तीन महीने बात इंस्ट्रक्टर ने William को यह सिखाना स्टार्ट किया I repeated the exercise hundreds of times और इस exercise को William ने कम सो सो बार repeat किया bit by bit I shed part of the panic that seized me when the head went underwater shed का मतलब क्या होता है remove, हटाना और panic का मतलब डर, fear, घबरहट, seized का मतलब grip जो चीज आपको जकड के रखती है तो ऐसे bit by bit याने एक-एक step सीखते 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 practice करते करते धीरे धीरे जो डर था जो panic था जिसने William को जकड के रखा था अपने अंदर वो धीरे धीरे remove होने लगा याने जाने लगा उनके दिल और दिमाग से और कब जब भी वो अपना head पानी के अंदर डालके exhale करते थे तब दीरे दीर अब उनका डर उस चीज से खतम हो रहा है next he held me at the side of the pool and had me kick with my legs for weeks I did just that फिर next चीज उन्होंने क्या सिखाई William को कि कैसे swimming pool के जो यह जो edge है जो corner आप कैसे वहाँ पर अपने हाथ पकड़ो अपनी body को उपर की तरफ लाओ flat position में balance करो और अपने पेर तेज तेज ऐसे थ्राप करो हिलाओ ताकि आपके पेरों में क्या हो वह energy आए जादा लंबा swim करने के लिए तो next technique उन्होंने यह वाली सिखाई William को और यह जो second technique थी यह weeks बहुत सारे हफतों तक practice करी William ने at first my legs refuse to work but they gradually relax and finally I could command them command them याने की order them तो यहां पर William कह रहे हैं जब यह second technique instructor ने उनको सखाई तो पहले तो उनके legs ने उनके पेरों ने refuse कर दिया याने वो काम ही नहीं कर रहे थे डर के मारे चली नहीं रहे थे इस exercise को करी नहीं पा रहे थे पर धीरे धीरे gradually उन्होंने अपने पेरों को relax किया अपनी body को उपर की तरफ लाए पानी में flat किया hold किया उन्होंने edge को किनारे को और पैर चलाना start किया धीरे धीरे उन्होंने order याने अपने पेरों पे command लाना start कर दिया और वो इस चीज में भी perfect हो गए किनों तक एक बहुत perfect swimmer उसने खड़ा किया and when he had perfected each piece, he put them together into an integrated hole तो जब उन्होंने एक एक piece सीखा, एक एक टेकनीक सीखी और टेकनीक सीखते, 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 सीखते हर टेकनीक में वो perfect हो गए और पूरी hole यहने एक complete swimmer वो बने in April he said, now you can swim, dive off and swim the length of the pool, crawl stroke फिर October में उन्होंने सीखना स्टार्ट किया था and finally April में जो instructor क्या बोलते हैं William से, कहते हैं कि अब तुम swim कर सकते हो, यानि अब तुम एक perfect swimmer बन गए हो तुम अब length of the pool, यानि यह swimming pool है और यहां से मानो William ने स्टार्ट किया है तो एक जो पूरा चक्कर लगा के वापिस वही पर आये, जहां से स्टार्ट किया वही पर आके वो पहुच गए So, क्या किया उन्होंने पूरी एक length उन्होंने complete करी तो क्या बोलते हैं, जो उनके instructor है उन्होंने बोला अब तुम swimmer बन गए हो अब तुम पूरा एक length को है, जो मैंने पूरा जहां से स्टार्ट किया, वहां से लेके Swim करके पापिस अपनी जगा पर आ सकते हो और तुम crawl stroke भी कर सकते हो आपको पता होगा कि swimming में अलग-अलग strokes होते हैं यानि आपकोड आपकोड स्टरोक भी आ संट भी कर सकते हो आइड जैसा इंस्ट्रक्टर ने बोला वैसा विलियम ने किया भी पर स्विमिन पूल में किया तो अब इंस्ट्रक्टर ने विलियम को बिल्कुल पॉफेक्ट कर लिया है और यहां पे इंस्ट्रक्टर का काम खतम होता है लेकिन विलियम को अब भी है लगता है कि he has not been finished याने कि उन्होंने swimming अभी भी completely पूरी तरीके से नहीं सीखिये याने कि उन्होंने swimming तो सेख ली लेकिन शायद कुछ amount of डर अभी है जो उनके दिल में बैठा हुआ है तो विलियम को क्या लगा कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि अभी तो इंस्ट्रक्टर है नी अब जब मैं swimming pool में अकेला swimming करूँगा तब ऐसा तो नहीं होगा कि फिर से वो टेरर वो डर मुझे पूरी तरीके से जकर ले अपने अंदर I tried it, I swamped the length up and down तो विलियम ने वो try भी किया और जब उसने try किया तो पूरी जो वो length थी swimming pool के अंदर आने पूरा swimming pool तक आखरी अंद तक गए और वहीं से turn के वापिस swim करते हुए जहां से start किया था वहां तक उन्होंने पहुंचे भी और उन्होंने यह किया So let's begin with the part 2 of our book flamingo के chapter number 3 deep water आपने अगर मेरा chapter number 3 का Part 1 देखा होगा तो उसमें आपने देखा होगा कि हमने क्या cover किया है जो chapter 3 deep water है उसका हमने first part कवर किया और जिसमें हमने देखा कि किस तरीके से जो हमारे author करने की कोशिश करी और उन्होंने 10-11 यहर्ज में एक swimming pool में swimming सीखने का try किया लेकिन वहां पर भी उनके साथ कि वजह से फिर फाइनली उन्होंने डिसाइट किया एक October को कि चलो मैं एक swimming instructor हायर करता हूं और उससे swimming सीखता हूं उन्हों अक्टोबर में नहीं है उनको अकेले swimming करनी है पूल में तो उन्होंने अकेले कर लिया लेकिन फिर भी उन्हें लग रहा था कि कहीं न कहीं मुझ में कुछ incomplete है अब क्या incomplete है let's continue with our part two tiny vestiges of the old terror would return vestiges का मतलब क्या है traces वो कुछ छाप तो जब भी वो पानी में जाते थे अब तो instructor नी थे वो swimming तो कर लेते थे पर अकेले रहते थे तो फिर भी कहीं न कहीं वो पुराना डर जो था जो छाप थे जो traces थे उस पुराने डर के वो वापिस लोटकर आ जाते थे but now I could frown and say to that terror trying to scare me huh well here's you look here's you look तो क्या करते थे वो जब swimming करते थे वो क्या करते थे वो सोचते थे कि डर आ रहा है उनके पास और डर क्या कह रहा है उनको और आके डर आ रहा है This went until July. और ये जो चीज़ थी कब तक चली? July तक. October में उन्होंने start करी थी instructor से swimming सीखना. April तक सीख गए थे. और April के बाद से July तक. Continuously अकेले किसमें swim करते थे? Swimming pool में ही. But I was still not satisfied. अब भी कही न कही जो author, जो हमारे William है writer, वो satisfied नहीं थे. तो उन्होंने क्या सोचा कि अभी भी कही न कहीं डर, खाली, खातम नहीं हुआ है मेरा. Swimming pool में तो अकेले swim कर लेते थे. तो उन्होंने सोचा, मैं कहां जाओंगा? Lake Wentworth. एक तालाब में जाओंगा. और जो कि ये तालाब कहां है? New Hampshire नाम की जगा पर है ये लेक. तो उन्होंने कहां, मैं इस तालाब में, इस लेक में जब तक अकेले swim नहीं करूँगा, मेरा डर खतम नहीं होगा. तो बस वो लेक के पास में Triggs Island था, एक टापू था. इस तापू पर चड़े और इस लेक में उन्होंने क्या किया? डाइफ किया, याने कि जम्प किया. फिर टू माइल्स याने दो मील तक उन्होंने swim करते-करते आगे बड़े. Across the lake, stamp act island. तो basically क्या था? मान लीजे, ये जो पूरा लेक है, ये क्या है? ये पूरा लेक है, लेक Wentworth. और इस लेक में दो टापू थे, दो island थे. एक मान लीजे island ये है, और दूसरा मान लीजे island ये है. तो ये जो फिर्स आइलेंड है, वो ट्रिक्स आइलेंड है, ओके? और जो सेकेंड आइलेंड है, वो है stamp act island. ओके, तो क्या किया यहाँ पर विलियम ने? विलियम ने लेक वेंट वर्थ के ट्रिक्स आइलेंड पे गए, यहाँ से खड़े होके, उन्होंने डाइव मारी नीचे की तरफ. तू माइल्स, याने पूरा दो मील तक स्विम करके कहाँ पहुच गए? पहुच गए, जो की second island है, Lake Wentworth में. I swam, the crawl, breaststroke, side stroke and backstroke. और यह जो उन्होंने two miles, tricks island से लेके stamp pack island तक जो पूरा स्विम करके आए, इसमें उन्होंने हर वो important trick, हर वो important stroke use कर लिया जो swimming में होता है. पहली होती, crawl stroke, जब आप आगे की तरफ crawl करते हो, तो यह जो है आपकी crawl stroke है. फिर second आपकी breast stroke, याने इसमें आप अपनी पेट के बल सीधे की तरफ जाते हो, इस तरीके से. So this is your breast stroke, फिर आती है आपकी side stroke, याने की आप swim कर रहे हो और अपने hand sideways लेते जा रहे हो, कुछ इस तरीके से. Okay, फिर उसके बाद आती है आपकी back stroke, back stroke याने की जब आप उल्टे लेते हो, याने की आपका face जो है, ऊपर असमान की तरफ face कर रहे हो, आप उपर की तरफ पेर इस तरीके से, अपने हाथ इस तरीके से उल्टे, anti-clock wise गुमा के इस तरीके से swim कर रहे हो, so these are different kind of strokes जो की swimming में use होते हैं, तो यहां से, इस island से, इस island panically उन्होंने इस सारे strokes को use किया, only once did the terror return, when I was in the middle of the lake, I put my face under and saw nothing but bottomless water, तो जब वो यह two miles पूरा travel कर रहे थे, एक island से, दूसरे island तक, एक बार यह डर वापिस उनके पास आया, यहांने deep water दिखा यहांने उसकी कोई जमीन जो floor था, पानी का वो नहीं दिख रहा था, the old sensation returned in miniature, miniature का मतलब क्या होता है, small size, तो यह जो पुरानी sensation, जो पुराना डर है, एक छोटे amount में कहीं नहीं कई उनके पास वापिस आया, I laughed and said, well Mr. Terror, what do you think you can do to me, तो उन्होंने जब वो डर आया तो उन्होंने बड़े आराम से डर को क्या बोला, क्या सामना किया डर को बोलके, कि ओ Mr. Terror, तुम मेरा क्या कर लोगे, तुम मेरा कुछ नहीं बिगार सकते, it fled and I swam on, और जब उन्होंने ऐसा सोचा, ऐसा डर को बोलने के कोशिश की, बचे कुछे डर के अब भी लक्षण अपम भी थे, यह जो एक बार डर आया, यह एक बार भी डर क्यों आया, यह सोच रहे थे विलियम की, मतलब अब भी एक बार डर आया, तो क्यों आया, भी तो मतलब कुछ ने कुछ मतलब डर बचा आया मुझ में, अट में फॉर्स अपॉर्टुनिटी, आय हुर्ड वेस्ट, वेंट अप तो दी टाइटन तो कॉन्रेड मीरोज अप दे कॉन्रेड क्रीक ट्रेल, तो मियाड, ग्लेजर, अन कांप दे हाय मेरो, बाद असाइड ऑफ वार्म लेक, तो क्या हो रहा है आपे, जब वो स्विम कर रहे थे, कहां पे, लेक में, तो उन्होंने क्या किया, वेस्ट डाइरेक्शन की तरफ गई, यह होता है नौर्थ, यह होता है साउथ, यह होता है इस्ट और वेस्ट, जब वो स्विमिंग कर रहे थे, तो swimming करते करते किस direction में गए इस west direction में गए और वहाँ पर क्या था Titan to Conrad Meadows, Meadows मतलब a field of grass याने बड़ी सी grass का जो एक बड़ा जो area होता उसको आप Meadows कहते हूँ तो उन्होंने swim करते करते कहां पहुचे, finally किनारे पे पहुच गए और इस किनारे से क्या जोड़ा हुआ था Meadows याने की बड़ी सी field जो की घास जो की ग्रास से ढखी हुई है ओके वहाँ गए अप इन दे Conrad Creek Trail to Mead Glacier and Camp Dundee High Meadow by the side of Warm Lake तो Warm Lake तक यह पहुचे अब नाम क्या है इसका? Warm Lake याने गरम water लेकिन यह क्या था? यह icy cold water था याने बहुत खतरना ठंडा पानी था क्योंकि एक Mead नाम के Glacier से जो पानी है वो पिगल क्या आता है? Glacier क्या होता है? Glacier वो पहाण होता है जो बर्फ से ढखा होता है तो उस बर्फ जब यह Glacier की जो बर्फ है जब पिगलती थी तो Warm Lake नाम के लेक में आता था पूरा पानी तो नाम तो लेक था Warm Lake था की गरम पानी लेकिन जो पानी था वो completely बहुत ठंडा चल्ड पानी था क्योंकि Glacier में जो बर्फ ढकी हुई उस से पानी पूरा पिगल के इस लेक में आता था तो बताने कि वो जब West की तरफ गये तो वो Titan Meadows तक पहुचे और वहाँ पे वो कहां गये? Glacier तक पहुचे कौन से Glacier? Miad नाम के Glacier तक और वहाँ पे उन्हेंने Camping किया याने कि अपना Tent वगरे लगा के Bonfire की अपना Enjoy किया वहें पर वहीं पर ही रहे कहां पे? Warm Lake के Side में, ओकी? The next morning I stripped, dived into the lake and swarm across the other shore and back just as Doug Copron used to do अगले दिन उन्हें क्या किया? एक रात तो उन्हें कैंपिंग करी वहाँ पे रहे, अगले दिन stripped उन्हें अपने clothes remove करे, अपना swimming costume पहना और lake में jump किया, याने कि dive मारी, ओकी? और वह कहां तक गए? Other shore, एक west किनारे से दूसरे किनारे तक गए, एक shore से दूसरे शोरे, एक किनारे से दूसरे किनारे तक पूरा swim करके गए और फिर वापस west की तरफ आए तो west से इस तरफ गए और इस तरफ से वापस west तक shore तक आए और ये उन्हेंने किसकी तरह किया एक famous American swimmer Doug Corporn ऐसा किया करते थे वो भी warm lake में जाके एक west से जाके east और east से west swim करके आते जाते थे continuously तो जैसे Doug Corporn ये famous swimmer करते थे exactly इसी तरह यही चीज किसने follow करी William ने भी follow करी I shouted with joy and Gilbert Peake returned the echo और जैसे ही पूरा swim करके गए और वापस आये उनको एक बार भी डर नहीं हुआ ना एक बार भी डर लगा और उन्होंने क्या किया उन्होंने बहुत जोर से चीखा shout किया चिला के कि मैं swimming सीख गया मेरे अंदर अब कोई डर खतम नहीं है जब उन्होंने चीखा तो सामने Gilbert Peak एक mountain था जिसका नाम तक Gilbert वहाँ से आवाज गुंच के उन तक वापस आई उन्होंने बोला मैंने अपने पानी के इस दर को कॉंकर कर लिया और जीत लिया अब मुझे कभी डर नहीं लगता जिसने इस खतरनाक डर को experience किया है मौत को literally experience किया है और मौत के आने वाले डर को experience किया है यह जिसने experience किया है वो ही William के situation को समझ सकता है क्योंकि William ने यह डर experience किया है In death there is peace, there is terror only in the fear of death As Roosevelt knew when he said All we have to fear is fear itself Roosevelt कौन है? Former President of USA United States of America के पहले कभी एक President रह चुकी है और जिनका नाम तर Roosevelt जिनकी picture आप यहाँ पर देख सकते है तो इन्होंने कहा था All we have to fear is fear itself हमको किस से डरना, डर को खतम करना है अपने डर को जो मौत का आने वाला डर है तो यहाँ पर William कहते हैं कि death में peace है यानि जब हमें death आ जाती है तो हम बिल्कुल peaceful हो जाते हैं बिल्कुल शान्त हो जाते हैं हमें किसी चीज़ की कोई फर्क नहीं होती और हमारी death आ नहीं वाली है अब हमें पता है कि अब कोई options नहीं तो जो भी डर होता है सब खतम हो जाता है लेकिन जब तक death आई नहीं है तो हम क्या करते हैं हम डरते रहते हैं करी death ना आ जाए तो जादा खतरना क्या है death या death के पहले आने वाला death का डर वो तो basically यहाँ पे बोल रहा है कि इस former president में कहा है कि peaceful होती हमारी death लेकिन death का आने वाला जो डर होता है और आप अपनी life enjoy नहीं कर पाते हो तो he wants कि हम death के डर को overcome करें उससे जीच जाएंगे तो हम उसको conquer कर लेंगे और हम अपनी life को enjoy कर सकते हैं बिना डरें तो William कहते हैं कि मैंने दोनों चीज़ experience किये मैंने death भी experience किये वह YMCA के पूल में और death आने का जो डर है याने पूल में से बचके आने के बहार बचके जब मैं बहार आगे तो उसके बाद continuous की मुझे तीन-चार साल में डर में रहा कि कहीं फिर से ना डूप जाओं कि फिर से ना डूप जाओं तो मेरे लिए जादा खतरनाक था वो डर तीन-चार साल का जो डर जो बचपन से मुझे डर था पानी का वो मेरे लिए जादा खतरनाक था अगर मैं compare करूँ एक्चुली उस situation से जब मैं मर रहा था पानी में तो विलियम किते मैंने तो ये दोनों चीज़ एक्सपीरेंस करी होई हैं तो जब मैं एक्सपीरेंस करके इस दर से बाहर निकला तो जीने की और चाहत मेरे अंदर intense हो गई याने की और बढ़ गई कि अब तो मेरा डर खतम अब तो मैं और जीऊंगा अपनी लाइफ पो और enjoy करूंगा At last I felt released, free to walk the trails and climb the peaks to brush aside fair तो आखरी में जब उनका पूरा डर खतम हो गया था तो कैसा लग रहा था, कैसी feeling आ रही थी William को कि मैं release हो गया हूँ, याने कि मैं बिलकुल free हो गया हूँ, अब कोई चीज़ नहीं जो मुझे डरा सकती है अब मैं आराम से trails याने बड़े-बड़े रास्तों पर अकेला चल सकता हूँ, बड़े-बड़े peaks याने बड़े-बड़े जो मेरे mountains है उनको अकेला climb कर सकता हूँ, क्योंकि मुझे अब कोई डर नहीं, क्योंकि अगर मैं गिरूँगा भी, तो मैं पानी में गिरूँगा और already मुझे swimming आती है and brush aside से और धक्का करके मैंने side कर दिया पूरे डर को, क्योंकि अब मैं release हूँ, मैं free हूँ, मुझे किसी चीज़ का कोई डर अब नहीं बचा अपनी life में कैसे हैं आप सब लोग, I hope everybody is doing well, मैं भी बहुत बढ़िया में हूँ और बहुत मज़े में हूँ और इतनी अची बात से चली स्टार्ट करते हैं, हमारी flamingo book के chapter number 3, deep water की summary और detailed questions and answers So summary स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि chapter का overview क्या है So summary and overview में ये बात बताई जाती है कि जो chapter है, उसके writer है William Douglas इनके दिल और दिमाग में बहुत बुरी तरीके से डर बैड़िया था पानी का इनको water से बहुत डर थे, he was water phobiatic So एक दिन जब ही छोटे थे, 3-4 years के थे, ये अपने father के साथ एक बीच पर जाते है और वहाँ पर एक बड़ी इसी लहर ने आके इनको knockdown कर दिया, ने कि धक्का दे के गिरा दिया Literally ये breathe नहीं कर पा रहे था और तब से इनके दिल और दिमाग में पानी का डर बैड गिया फिर जब ये 10 या 11 years old हुए तो उनोंने सुचा कि चलो अपने इस दर को overcome करते हैं और swimming सीखते हैं तो जब ये swimming pool जाने लगे और बैठे हुए थे swimming pool के पास में तो वहाँ पर एक 18 years के बड़े से बच्चे ने आके इनको पानी में धक्का दे दिया और ये 9 feet deep पानी में जाके गिर गए जब ये गिरे तो इनकी हालार इतनी बुरी हो गई कि ये literally death experience करके आए वहाँ पे इनका गला चोक योग गय था, इनकी lungs burst कर रहे था और इनकी आवाज सुनने वाला अंदर कोई नहीं था ये जो डर था इनकी दिल और दिमाग में फिर से बैड़ गया तीन से साधे तीन साल तक इनकी दिल और दिमाग में डर बैड़ गया और एपरिल में तीन साल बाद इन्होंने डिसाइड किया कि अपने इस दर को ये overcome करके ही रहेंगे जिसके लिए उन्होंने एक swimming instructor या एक teacher रखा इन्होंने एपरिल में स्टार्ट किया swimming सीखना और अक्टोबर में स्टार्ट किया और फाइनली एपरिल में ये swimming सीख गए उसके बाद इनके दिल में कही न कही satisfaction नहीं था कि मुझे completely swimming आई है की नहीं तो उन्होंने बड़े-बड़े lakes में, बड़े-बड़े swimming pools में, rivers में swim करना साथ किया और जब डर आया तो उसको उन्होंने overcome किया और फाइनली एक ऐसा moment आगे जब इनके दिल और दिमाक से डर खातम हो गया यह कहते हैं कि जो death होती है वो peaceful होती है क्योंकि तब आपको किसी चीज़ की tension नहीं होती और जो death से डराने वाला डर होता है वो आपको terrorize करता है और पूरी जिंदगी डराता है जिसकी वज़े से आप अपनी life पो enjoy भी नहीं कर पाते हो तो हमें इस डर को जीतना इस डर से लड़ना है तो basically this was all in the overview और नाव लेट्स बिगन विता समरी तो author जो कि हमारे William Douglas जो हमारे writer है यह उनकी खुद की लिखी हुई एक कहानी है जिसका नाम है Of Men and Mountains उसमें से एक चोटा सा excerpt एक चोटा सा part लिया हुआ है जो as chapter 3 आपको यहाँ पे explain किया जा रहे In this piece he tells about his fear of water and how he conquered it by determination and willpower तो उसमें बताते हैं कि इनको कितना बुरी तरीके से पानी से डर था और इस डर कोई overcome करके यानि कि इस डर से बहार निकलके आए determination से और willpower से इनके अंदर द्रिणता थी और willpower थी जिसको उन्होंने कभी तूटने नी दिया उससे उन्होंने इस डर पे जीत पाई तो जब यह चोटे थे 3-4 years के थे यह अपने फादर के साथ California के एक बीच पर गए और वहाँ पर इनको डर लगता था जो बड़ी बड़ी huge waves लहरे आती थी एक बार तो एक लहर ने इनके उपर आभी गई और यह knockdown हो गई याने कि इनकी literally breathe चली गई थी breath चली गई थी सास भी नहीं ले पार थे इसलिए तब से लेके 3-4 साल की उमर से लेके इनकी एक subconscious mind में कही न कहीं पानी के डर बैड गया था A few years later in his eagerness to learn swimming he joined a swimming pool wherein incident further increased his terror फिर कुछ साल बात जब यह 10-11 years में के हुए तो उन्होंने सुचा कि चलो मैं swimming सीखता हूँ इन्होंने एक swimming pool join किया और वहाँ पे भी एक बहुत बुरा incident हो गया जिसकी वज़े से इनके दिल और दिमाग में डर और बुरी तरह बैड गया He was pushed into the pool by another boy and experienced death closely तो इनको एक 18 years के bully बच्चे ने जो परिशान करते हैं छोटे बच्चो को उन्हों उस बच्चे ने William को पानी में धक्का दे दिया वो 9 feet पानी में चले गए और उन्होंने वहाँ पे literally death को experience के क्योंकि वो literally मरने वाले थे Many years after that incident he stayed away from water but the desire to go fishing and swimming in nature was strong enough to motivate him to overcome his fear कुछ सालों तक इनके दिल और दिमाग में ये डर बैठा रहा लेकिन इनको किसमें इंट्रेस था Swimming में बहुत इंट्रेस था Fishing में इंट्रेस था, Water Sports करने में बहुत इंट्रेस था तो इन इंट्रेस ने इनको motivate किया कि चलो और Swimming सीखते Swimming instructor रखते हैं ताकि मैं अपनी लाइफ में इस सारी चीज़े एंजोई कर पाँ और डर खतम हो जाए इस बात से इनका He learned Swimming with the help of an instructor who ensured that William knew swimming well enough to be to swim in huge lakes and waterfalls also तो एक instructor रखा इनोंने याने की एक Swimming का teacher रखा इनोंने जिनोंने कई महीनों तक इनको Swimming सिखाई और finally उनोंने ये चीज़ बोल दी कि अब William Swimming सीख चुका है इतना perfect हो चुका है कि बड़े-बड़े lakes और rivers में भी अब Swimming कर सकता है Still, when he would swim, the fare from his childhood experiences embedded in his subconscious mind would grip him over and over again He wanted to conquer that fare वो Swimming तो सीख गय थे छोटे-छोटे Swimming Pools में थोड़ा-थोड़ा Swimming करते थे बट कही न कहीं डर आता था लेकिन इनको ये एक रुपे का भी, एक परसंट का भी डर अपनी life में नहीं चाहिए था इन्होंने बोला कि मैं तो बड़े-बड़े rivers में और lakes में Swimming करूंगा और इस डर को completely खतम करूंगा अपनी life से He faced his fear thinking that now as he knew how to swim, what harm could it do it to him He challenged his fear in the face of it and finally he would vanish, it would vanish It was a baseless fear instilled in his subconscious mind तो उन्होंने क्या किया अपने डर को face किया बड़े-बड़े lakes मिद गए Swimming करने के लिए और कहीं जब बीच में पहुच जाते थे तो Swimming के टाइम उनको वो डर वापिस खाने के लिए आता था ग्रिप करने के लिए ज़कन निक लिए आ जाता था उन्होंने डर को face किया और उसके मूह पे बोला याने उन्होंने ऐसा experience किया कि मैं डर को ऐसा बोल रहा हूं कि तुम मेरा क्या ही कर लोगे तुम मेरा क्या ही बिगाड़ लोगे मैं Swim करूंगा और जब उन्होंने ऐसा सोचा खुद को motivate किया तो डर वहां से भाग गया और उन्होंने करजनिसली Swimming स्टार्ट करी उन्होंने अपने डर को literally challenge किया और डर वहाँ से गायब हो गया याने कि vanish हो गया उन्होंने बाद में नोटिस किया कि मेरे subconscious mind में कहीं न गई मेरे दमाग में यह जो डर था यह baseless था याने इसका कोई मतलब ही नहीं था थोड़ी सी courage थोड़ी सी हिम्मत दिखाओ और डर आपकी जिन्दगी से गायब यह जो पूरा experience उनकी life में जो दो बार वो पानी से उनका इतना बुरत तरीके से सामना हुआ वो डूपते हुए बचे लिटरली मरते हुए बचे यह experience उनकी बहुत valuable था ने बहुत माइने रखाता है क्योंकि इन्होंने इस experience में दोनों चीज़ experience किये याने उन्होंने death को experience किया जब लिटरली डूप गए थे और death के मतलब जब इनके जो experience थे है इनको बचा लिया गया उसके बद कई सालों तक यह पानी का डर इनका पीछा करते रहा इनको डराते रहा और life को enjoy करने से रोकता रहा तो death और death का जो डर यह दोनों experiences और राइटर नहीं यहाँ पे feel कियो थे experience कियो थे He overcame it and finally conquered इंस्ट्रॉक्टर से सीखा इस दर को overcome किया यह ने इस दर से बहार निकले और अपने डर से जीत पाली conquer कर लिया William realized that death is peaceful and it is a fear of death that is terrorizing तो William ने क्या realize कि death जो है वो क्या है peaceful शान्ती वाली है यानि जब आप किसी की जिन्दगी में किसी को यह पता चल जाता है कि मैं मरने वाला हूँ 10 महीने बाद तो 10 महीने तक क्या होगा उसको डर आता जाएगा कि मैं मरने वाला हूँ 10 महीने बाद मैं मरने वाला हूँ मैं मरने वाला हूँ, हर एक दिन उसका डर बढ़ता जाएगा मौत को लेके और जब डेथ के एक दिन पहले आ, डेथ वाले दिन, उसे पता है कि मैं आज मरने वाला हूँ इंसान बिल्कुल पीसफुल हो जाता है, बिल्कुल शान्त हो जाता है तो ऑथर का कहना ये कि जो डेथ होती हो पीसफुल होती है आप कुछ नहीं सोचते हो, बस आप अपने आंके बन कर ले तो रिलाक्स हो जाते हो लेकिन मौत आने का जो डर है, जो कंटिनेस की आपको परिशान करता है वो दस माईने भी आपको अपनी जिन्दगी नहीं करने देता वो डर टेरराइजिंग है और हमारा काम यह है कि हम उस डर से जीत पाएं पीस तो हो गई डेथ में, जो डर, डेथ का डर है उससे हमें जीतना, उससे हमें कॉनकर करना है जब विल्यम ने स्विमिंग सीख ली, बड़े-बड़े लेक्स में स्विमिंग करके आ गए बिना किसी डर के और अपने डर से कंप्लीटली बाहर आ गए तो लाइफ को और जीने की उनके अंदर की इच्छा, जो चाहत थी वो और बढ़ गई कि अब तो मैं बिना डर के हर चीज फेस करूँगा, हर चीज लाइफ में एक्स्पिरेंस कर सकता हूँ और जीने की इच्छा, लाइफ को एंजोई करने की जो उनकी जो मन है, जो चाहत है वो और बढ़ गया So children, यहाँ पे हमारी summary खतम होती है Now let's discuss with some important comprehension question and answers First question is How does Douglas make clear to the reader the sense of panic that gripped him as he almost drowned So the Douglas है, याने कि जो हमारे writer है, उन्होंने readers को, याने जो हम उनकी story पढ़ रहे उनके दिमाग में यह कैसे clear कि वो panic ने उनको grip कर लिया था, याने घबराहत हो रही की डर ने उनको जकर लिया था और वो almost drown हो गए थे, याने almost sink हो गए थे, almost dupe के literally death को experience कर लिया था Describe the details that I've made the description vivid आपको वो सारी details यहां पर बतानी है, जो कि text में समझाई गई है और vividly समझानी है, याने कि producing clear picture in your mind तो जब आप यह पढ़ रहे थे story, आपके दिमाग में आता जा रहता कि कैसे वो डूबा होगा कैसे अपने हाथ हिला रहा होगा, कैसे help के लिए चीख रहा होगा यह सारी जैसे जो उन्होंने बोला है वो आपके दिमाग में clear आता गया है तो वो सारी details आपको explain करनी है answer में William describes his experience where he had a close brush with death at the YMCA swimming pool तो William describe करते हैं कि YMCA के swimming pool में वो death को experience करके हैं क्योंकि वो डूब गया था उस pool में As it is first person account, he has described it deeply यह first person account है यानि कि जो इंसान है वो खुद अपनी कहानी बता रहे है और को उसके बार में बता नहीं रहा तो इसलिए खुद उन्होंने बहुत deeply बहुत clearly एक एक चीज बताई हुई अपने बारे में The emotional, mental and physical struggle and the paralyzing fear of drowning have been discussed in detail जो emotional state से गुजरना पड़ा William को death experience करने के बाद जो mental condition जिस दर से वो जी रहे थे और physical struggle यानि वो डूपने के बाद बहुत weak हो गए थे उनकी body paralyzed हो जाती थी यानि की move नहीं कर पाती थी डर से पूरी body freeze हो जाती थी, जकड जाती थी ये situations उन्होंने feel करी और detail में बताया गया है William retained his intelligence and he had a plan to overcome to the surface He tried it but I did not work, but it did not work and after a few trials to save his life, death dawned upon him All these details make the description vivid William बताते हैं कि जब वो डूब रहे थे तो उन्होंने अपनी सुदबुद नी खोई थी उनकी कुछ intelligence थी उनकी दिमाग में कुछ plans थी कि ठीक है जैसी मैं floor तक पहुचूँगा मैं jump करूँगा floor पे होयाने कि जैसे ही मैं पानी के floor तक पहुचूँगा मैं अपने पेरों से jump करूँगा उपर surface पे आ जाऊँगा एक cock की तरह बाहर आऊँगा और जल्दी से solar board swim करके edge तक पहुच जाऊँगा तो यह सारी जो details थी यह सारी जो उनकी दिमाग में strategies थी यह बहुत यहाँ पर detail में vividly explain करी गई है लेकिन end में जब यह strategies भी काम नहीं आई and death dawned upon him याने death उनकी ओपर sigh की तरह आ गई वो literally डूपने वाले थी यह सारी experiences उन्होंने detail में explain किये question number two how did Douglas overcome his fear of water यह जो डर था पानी का यह जो fear था उन्होंने overcome कैसे किया इसको कैसे इस दर से बहार निकले तो William Douglas was not able to come out of his fear पहले तो वो बहार ही नहीं आ पारे था इस दर के so he hired a swimming instructor उन्होंने एक swimming teacher को hire गिया यह ने नौकरी पे रखा once he had learned swimming he wanted to check if he had overcome the fear as well उन्होंने पूरी तरीके से swimming तो सीख ली लेकिन फिर उनको अपने उपर check करना था कि जब मैं अकेले swimming pool में या किसी lake में या river में swim कर रहा हूं तो क्या वो डर फिर से तो नहीं आ रहा तो उन्होंने अपने आपको check भी किया he would swim in lakes and found the fear to return in small phases उन्होंने छोटे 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 lakes में swim करना start के और देखा कि अब भी कहीं कहीं थोड़ा बहुत डर उनके दिल और दिमाग में आ रहा है William was no longer scared as he knew that he could swim और फिर फाइनली जब बड़े-बड़े lakes में वो swim करने लगे और एक बार भी डर उनके दिमाग में नहीं आया उन्होंने उनको अपना test पास कर गया और उनको feel हो गया कि अब ऐसी कोई चीज नहीं है जो नहीं डरा सकती है hence he overcame his fear और वो अपने डर से बाहार आ गए और वो बहुत determined थे उनके अंदर willpower थी hard work करने की effort लगाने की हिम्मत थी उससे भी वो बाहार है क्योंकि एक ऐसा इंसान जो डर में ही रहता है अपने आपको motivate नहीं कर सकता वो कभी अपने डर के बाहार नहीं आ सकता तो इनके अंदर willpower और determination भी होट थी question 3 why does Douglas as an adult recount a childhood experience of terror and his conquering of it what larger meaning does he draw from his experience तो William, William Douglas जो थे उन्हों अपने childhood के डर बच्पन में जो पानी से related incidents हो गए थे उस डर को उस experience को क्यों conquer करना चाहता है क्यों अपने डर को हरा के जीतना चाहता है और इस पूरे experience का William की life में क्या meaning है क्यों इतना meaningful उसकी life में experience तो William Douglas gives a detailed description of his childhood experience so that the reader gets familiar with the kind of fear that he had as a child तो बच्पन में जो भी डर वाले experience है जो भी पानी में वो डूब गए थे या California बीच पे बड़ी बड़ी लहरे उनके आप उपर आ गई थी ये सारी चीजों बहुत detail में explain करते हैं ताकि जो readers है जो हम लोग इनकी story read कर रहे है उनके mind में clear हो जाए कि किस तरीके का खौफ था किस तरीके का डर था जो कि William experience कर चुके है अपने childhood में When he quotes Roosevelt All we have to fear is the fear itself He tries to draw a larger meaning from his experience तो Roosevelt जो कि USA के President रह चुके उनकी कही होई बात को वो यहाँ पे quote कर रहे है उनकी कही होई बात थी All we have to fear is the fear itself याने हमको किस को डराना है हमारे death के डर को डरा के उसी को डरा देना है और इस डर से ओवर कम होके बाहर निकलना है तो इस quote से वो हमको क्या बताना चाहता है कि उसकी life में incidence का बहुत meaning था यह experience था उसकी life में जिसको उसने उससे वो बाहर निकला दर से बाहर निकला और उन्होंने आकरी में ये भी बताए कि जब उन्होंने अपने डर को इन्हें डर पे जीत पाली उनको किसी चीज से डर नहीं लगने लगा तो लाइफ में उनका और जीने की जो चाहत थी अपनी लाइफ को एंजॉई करनी की जो उनकी डिजायस थी वो और बढ़ गई और उनकी लाइफ वाथ मीनिंग्फुल बन गई क्योंकि जब तक वो डर रहे थे अपनी लाइफ को एंजॉई नहीं कर रहे थे ना फिशिंग जा पा रहे थे, ना वाटर फॉल्स पर जा पा रहे थे ना स्विमिंग कर पा रहे थे कोई भी वाटर स्पोर्ट्स नहीं कर पा रहे थे तो उनकी लाइफ में मीनिंग बढ़ गया और जीने की इच्छा, जीने की चाहत भी बढ़ गई So children, with this we come to end of this chapter I hope आपको summary and आपको पूरी question and answers अच्छे से समझ में आये होंगे अगर आपको हमारे videos YouTube पे नहीं मिल रहे तो आप एक चोटा सा step follow कर सकते हैं आपको कुछ नहीं करना, आपको Google पे जाना है हमारे नाम डालना है हमारी website का जो की है magnetbrains.com जैसे आप website का नाम डालेंगे इस तरीके से आपके सामने एक page आ जाएगा यहाँ पे सारी classes mentioned ने class 10th, 11th, 9th, 8th, 7th and so on आपको जिस भी class का जो भी teacher का video देखना है आप उस पे click कर सकते हैं for example मुझे class 11th का English के videos देखने तो मैं class 11th पे click करूँगी जब मैं click करूँगी तो 11th class में पढ़ाने वाले सारे teachers जो भी वो subject पढ़ाते हैं उनके इस तरीके से list आजाएगी अब यहाँ पे English पढ़ाती हूँ मैं class 11th में जब मैं इस पे click करूँगी तो मेरे पढ़ाय हुए class 11th के सारे video lectures की यहाँ पे list आजाएगी इस तरीके से video आपके सामने play और आप पूरे मेरे video को completely देख सकते हैं अपनी पढ़ाय कम्प्लीट कर सकते हैं आपको समझ में आगया होका कि किस तरह से अगर YouTube पे video नहीं मिल रहा तो आप Google पर जाकर कैसे अपने videos को चेक कर सकते हैं तब तक ली बच्चों, stay tuned, bye bye and thank you